Hello, welcome to our channel Never Quit. This is Rahul Sharma और आज हम शुरू करने वाले हैं Geography. सबसे पहले तो सॉरी क्योंकि कुछ टेक्निकल इश्यूज़ के वजह से हमारी वीडियो लेट हो चुकी है, क्योंकि आपको पता है यहाँ टू जी नेट चलता है तो अपलोडिंग इश्यूज़ हो जाते हैं वीडियो को, ठीक है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Geography. आपकी बड़ी सारी क्लासेस जो हैं वो चल रही हैं, Elementary Mathematics की क्लासेस चल रही हैं, जनरल साइंस की, और कल आपकी हिस्ट्री की क्लास भी हुई है। अगर आप नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फिर प्लेलिस्ट पे जाइए और आपको हर एक वीडियो वहाँ पे मिल जाएगी। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Geography. Geography हम पढ़ने वाले हैं द Universe, और Universe के बारे में हम पढ़ने वाले हैं थ्रू MCQ। और आपके लिए बहुत ही खास चीज़ है इस वीडियो के एंड में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जो आपके एग्जाम point of view से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो इसलिए आज मैं ये वीडियो आपके लिए के लिए लाया हूँ MCQ के साथ। सबसे पहले हम 20 MCQ discuss करेंगे, उसके बाद कुछ हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ेंगे। और मैं आपको बता दूं कि MCQ जो है वो आप आंसर गेस कर सकते हैं और मुझे अपना स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। तो जैसे जैसे मैं MCQ बताऊंगा आप अपना ना आंसर गेस करते जाना, ठीक है, और बी ऑनेस्ट, ठीक है। तो फिर ऑनेस्टली मुझे अपने पॉइंट्स स्कोर्स बताना कि 20 में से कितने आंसर आपको पता थे। और कुछ बड़े ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपके लिए लिखे हैं जो वीडियो के एंड में है, तो इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। फिर आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले पहला क्वेश्चन आपके लिए आ रहा है, when was the solar system formed. Solar system जो है वो फॉर्म कब हुआ है, कब बना है आपका सोलर सिस्टम। ये Universe का पहला क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपके पास ऑप्शन है 4 billion years ago option A, 4.2 billion years ago option B, 4.4 billion years ago option C, and D option आपके पास 4.6 बिलियन ईयर्स एगो। तो आप एक काम भी कर सकते हैं, ये 20 MCQ जो क्वेश्चन है इनके आंसर गेस करते चलिए और अपना आंसर जो है वो एक पेज पे मार्क करते चलिए और एंड में देखिएगा कि 20 क्वेश्चंस में से आपके कितने आंसर जो है वो सही हैं, ठीक है। तो आप फटाफट अपना आंसर जो है वो गेस कर लें, ठीक है। मैं इसका आंसर बताने वाला हूँ क्योंकि हमने ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, हमने एंड तक पहुँचना है वीडियो के जल्दी से जल्दी। तो बताइए कब हुआ है हमारा सोलर सिस्टम फॉर्म्ड। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, अप्रॉक्सीमेटली 4.6 बिलियन ईयर्स लगे हैं हमारे सोलर सिस्टम को फॉर्म हुए, ठीक है। इतने साल पहले हमारा जो सोलर सिस्टम वो फॉर्म हुआ है। एक बिग बैंग थ्योरी है इसके ऊपर, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग 4.6 बिलियन ईयर्स अगो जो है वो सोलर सिस्टम फॉर्म हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, which star is at the centre of our solar system. हमारे सोलर सिस्टम के सेंटर में कौन सा स्टार है, ठीक है। तो ये चीज़ अगर आपको आती है तो फटाफट अपना आंसर मार्क कर लीजिए। मैं ऑप्शन बता रहा हूँ। ऑप्शन ए है सीरियस स्टार है, ऑप्शन बी सन है, ऑप्शन सी कैनोपू है, ऑप्शन डी पोल स्टार है। तो इन चारों स्टार्स में से कौन सा स्टार जो है वो सोलर सिस्टम के बिल्कुल सेंटर में है। तो फटाफट अपना आंसर मार्क कीजिए, मैं आंसर बताने वाला हूँ। तो इसका आंसर है सन जो है वो एक स्टार है और वो हमारे सोलर सिस्टम के बिल्कुल सेंटर में है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट।
Which galaxy is the home of the earth and our solar system? हमारा जो अर्थ है और हमारा जो सोलर सिस्टम है उसका होम क्या है, उसका घर कौन सी गैलेक्सी है, मतलब हमारी गैलेक्सी का नाम क्या है जहां पर अर्थ और सोलर सिस्टम आते हैं, वो कौन सी गैलेक्सी है। तो क्वेश्चन तो आपको समझ आया होगा। तो जिनको इसका आंसर आता है, ऑप्शंस आपके सामने है, वो फटाफट अपना आंसर मार्क कर लें। ऑप्शन ए है ड्वार्फ गैलेक्सी, ऑप्शन बी है एंड्रोमेडा, ऑप्शन सी है मिल्की वे, ऑप्शन डी है नन ऑफ दीज। तो फटाफट बताइए कौन सी गैलेक्सी में हमारी अर्थ पाई जाती है। मैं आंसर बताने वाला हूं and the answer is option C Milky Way. ठीक है, हमारी धरती का घर कौन सा है, हमारी धरती का घर क्या है, मिल्की वे। मिल्की वे का दूसरा नाम है आकाश गंगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, what is the shape of our galaxy. तो हमारी गैलेक्सी मिल्की वे है, तो इसकी शेप कैसी है, ये किस तरह से है देखने में, स्पाइरल है, ऑप्शन बी ओवल है, ऑप्शन सी स्फेरिकल है, ऑप्शन डी क्रिसेंट है। तो चलिए देखिए, लगाइए गैस अपना कि आपका जो आंसर है, अपना आंसर मार्क कर लीजिए क्वेश्चन नंबर फोर का, what is the shape of our galaxy. मैं आंसर बताने वाला हूं और इसका आंसर है ऑप्शन ए स्पाइरल। ठीक है, हमारी गैलेक्सी की शेप कैसी है, स्पाइरल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which of the following gases are mainly present in the sun. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि सन में कौन सी दो मेन गैसेस पाई जाती हैं। ठीक है, तो फटाफट देखिए ऑप्शन कौन कौन से हमारे। ऑप्शन ए है हाइड्रोजन नाइट्रोजन, ऑप्शन बी है हाइड्रोजन हीलियम, ऑप्शन सी है कार्बन ऑक्सीजन और ऑप्शन डी है कार्बन हीलियम। तो फटाफट अपना आंसर जो है वो मार्क कर लीजिए, मैं आंसर बताने वाला हूं। तो दो मेन गैसेस जो सन में प्रेजेंट है वो है option B hydrogen and helium. ठीक है, इसके बारे में मैं लास्ट में डिस्कस करने वाला हूं बहुत डिटेल में, तो प्लीज वीडियो को एंड तक देखिए देखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, how much time does sun rays take to reach the earth. ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सन रेज को कितना समय लगता है अर्थ पर पहुंचने में। ये क्वेश्चन बड़ी बार एग्जाम में आया हुआ है, आपको पता होगा, जिसने पहले एग्जाम दिए हुए हैं उनको पता होगा ये क्वेश्चन बड़ी बार पूछा गया है एग्जाम में। <clears throat> तो चलिए ऑप्शन ए है आपका सेवन मिनट्स, ऑप्शन ऑप्शन बी है नाइन मिनट्स, ऑप्शन सी है टेन मिनट्स और ऑप्शन डी है एट मिनट्स। तो चलिए अपना आंसर मार्क कीजिए फटाफट कि सन रेज को कितना समय लगता है अर्थ पर पहुंचने में। सन रेज सन रेज को आठ मिनट लगते हैं अर्थ पे पहुंचने के लिए, तो इसका आंसर है option D eight minutes. Exact time है आठ मिनट और सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेकेंड्स। ठीक है, अगर आपको बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर इसका है तो वो है एट मिनट्स सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेकेंड्स लगते हैं सन रेज को अर्थ पर पहुंचने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which planet has the most volcanoes. ये अलग क्वेश्चन है थोड़ा कि कौन सा प्लैनेट जो है जिसमें सबसे ज्यादा वॉल्केनोज पाए जाते हैं। तो अगर आपको आंसर पता है फटाफट मार्क कर लें। ऑप्शन ए है मार्स, ऑप्शन बी है जुपिटर, ऑप्शन सी है वीनस और ऑप्शन डी है अर्थ। तो इन चारों में से कौन सा प्लैनेट ऐसा है जिसपे सबसे ज्यादा वॉल्केनोज पाए जाते हैं। तो फटाफट अपना आंसर मार्क कीजिए। ठीक है, तो मैं आंसर बताने वाला हूं, फटाफट मार्क कर लीजिए आंसर अपना। तो जो प्लेनेट जिसपे सबसे ज्यादा वॉल्केनोज पाए जाते हैं वो है ऑप्शन सी वीनस। वीनस पे सबसे ज्यादा वॉल्केनोज पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, which planets do not have moons. ऐसे कौन से दो प्लैनेट्स हैं जिसपे बिल्कुल भी कोई मून नहीं है इन फॉलोइंग में से।
ठीक है, ये जो मैंने ऑप्शन दी है इनमें से दो ऐसे कोई प्लैनेट हैं जिनमें कोई भी चंद्रमा नहीं है, कोई भी मून नहीं है। तो चलिए ऑप्शन ए है आपका जुपिटर और मार्स, ऑप्शन बी है जुपिटर सैटर्न, ऑप्शन सी है वीनस मरकरी, ऑप्शन डी है मार्स और नेपच्यून। तो देखिए अपना आंसर मार्क कीजिए फटाफट, मैं आंसर बताने वाला हूं। तो वो दो प्लैनेट्स जिन पे मून्स नहीं है, एक भी मून नहीं है, और वो है आपके वीनस और मरकरी। वीनस और मरकरी पर एक भी चांद नहीं है। तो चलिए आंसर आपको पता चल गया है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9, फोबोस और Deimos are the notable satellites of dash. कौन से प्लैनेट्स की ये दो सैटेलाइट्स हैं? ठीक है, ये दो सैटेलाइट्स इन चारों प्लैनेट में से किसी एक प्लैनेट की ये दोनों सैटेलाइट्स हैं। तो फटाफट आंसर देखिए क्या है, अगर आपको आता है तो मार्क कर लीजिए, नहीं तो गेस कर लीजिए। ठीक है, फोबोस और डेमोस नोटेबल सैटेलाइट्स किसकी हैं? ऑप्शन ए है मार्स, ऑप्शन बी है जुपिटर, ऑप्शन सी है वीनस, ऑप्शन डी है अर्थ। ठीक है, तो मैं आंसर बताने वाला हूं। तो ये किसकी नोटेबल सैटेलाइट्स हैं? ऑप्शन ए मार्स। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं, which planet has approximately the same land mass as the earth. ठीक है, जैसे बिल्कुल आपकी अर्थ है, बिल्कुल बिल्कुल वैसा ही एक और प्लैनेट है, तो इन चारों में से वो प्लैनेट कौन सा है? तो चलिए अपना आंसर मार्क कीजिए, मैं ऑप्शन बता रहा हूं। ऑप्शन ए है आपका वीनस, ऑप्शन बी है सैटर्न, ऑप्शन सी है मार्स और ऑप्शन डी है जुपिटर। तो इनमें से बताइए कौन सा प्लैनेट है जो बिल्कुल अर्थ की तरह लगता है, उसका मास और उसका लैंड मास बिल्कुल कैसा है, अर्थ की तरह है। तो कौन सा वो प्लैनेट है? वीनस। नेचुरली वीनस को अर्थ का ट्विन भी बोला जाता है, आपने पढ़ा होगा ये। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number 11, which planet has the most moons. मैंने पहले पूछा कि कौन से प्लैनेट में मून नहीं थे, अब आप मुझे बताइए ऐसा कौन सा प्लैनेट है जिसपे सबसे ज्यादा मून पाए जाते हैं। और मैं आप बता दूं इनमें से वो प्लैनेट है जिसमें लगभग 66 मून्स पाए जाते हैं। ठीक है, कितने मून्स पाए जाते हैं? 66 मून्स। तो बताइए कौन सा प्लैनेट है जिसमें इतने ज्यादा मून्स पाए जाते हैं? तो ऑप्शन ए है मार्स, ऑप्शन बी है जुपिटर, ऑप्शन सी है वीनस, ऑप्शन डी है अर्थ। तो आपका आंसर है, मैं बताने वाला हूं आंसर भाई, जल्दी से मार्क कर लीजिए। आपका आंसर है ऑप्शन बी जुपिटर, जो कि सबसे बड़ा प्लेनेट है। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं, which of the following planet does not have ring around it. ठीक है, ऐसा कौन सा प्लेनेट है जिसके आसपास कोई भी रिंग नहीं है? ठीक है, एक ही प्लेनेट। मैंने क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, मैंने क्वेश्चन पूछा है does not have ring around it. Exam में इस तरह से अच्छे से क्वेश्चन पढ़ ली, पढ़ा कीजिए। ठीक है, कई बार आप क्वेश्चन नहीं अच्छे से पढ़ते तो आंसर गलत हो जाता है। ठीक है, तो चलिए बताइए मुझे कौन सा प्लैनेट है जिसके अराउंड कोई भी रिंग नहीं है। ऑप्शन ए है मार्स, ऑप्शन बी है जुपिटर, ऑप्शन सी है सैटर्न, ऑप्शन डी है नेपच्यून। ठीक है, तो इसका आंसर मैं बताने वाला हूं, फटाफट मार्क कर लीजिए। ठीक है, तो वो प्लैनेट जिसके अराउंड कोई भी रिंग नहीं है वो है आपका मार्स। ठीक है, ऑप्शन ए इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which planet spin backwards relative to the others. ठीक है, ये वो प्लैनेट है जो उल्टा उल्टा घूमता है भाई। ठीक है, बाकी प्लैनेट वेस्ट टू ईस्ट घूमते हैं, ये ईस्ट टू वेस्ट घूमता है। तो ऐसा कौन सा प्लैनेट है इन चारों में से जो क्या करता है, बैकवर्ड रिलेटिव टू अदर्स घूमता है, स्पिन करता है। तो ऑप्शन ए है मार्स, ऑप्शन बी है जुपिटर, ऑप्शन सी है वीनस और ऑप्शन डी है अर्थ। तो जल्दी से आंसर गेस कर लीजिए, मैं आंसर बताने वाला हूं। तो वो प्लैनेट जो बैकवर्ड क्या करने वाला है, स्पिन करने वाला है as respect to others planet, तो वो है आपका वीनस, ठीक है। वीनस जो है वो उल्टा घूमता है, इसके साथ एक और प्लेनेट है यूरेनस, ये दोनों तो उल्टे घूमते हैं, बाकी सब वेस्ट टू ईस्ट घूमते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question, which of the following planet is not a terrestrial planet. तो इनमें से कौन सा प्लेनेट जो है वो टेरिस्ट्रियल प्लेनेट नहीं है, ठीक है। ये कैटेगरी है प्लैनेट्स की, ये भी मैं वीडियो के एंड में डिस्कस करने वाला हूँ, तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, आपको बड़ी ही कमाल की इंफॉर्मेशन जो है वो इस वीडियो से मिलने वाली है यूनिवर्स के बारे में। तो चलिए, टेरिस्ट्रियल प्लैनेट इनमें से कौन सा नहीं है, वो है ऑप्शन है आपके पास Mars, B Jupiter, C Venus और डी अर्थ। तो इन चारों में से मैं आंसर बताने वाला हूं, फटाफट मार्क कर लीजिए अपना आंसर, ठीक है। तो इन चारों में से जो टेरिस्ट्रियल प्लैनेट नहीं है वो है आपका ऑप्शन बी जुपिटर। जुपिटर इनमें से जो है वो टेरिस्ट्रियल प्लैनेट नहीं है। क्यों नहीं है वो मैं नेक्स्ट एंड में बताऊंगा, वीडियो को देखते रहिए। क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं, which of the following are also termed as shooting stars. इनमें से हम किसी को शूटिंग स्टार भी बोलते हैं, ठीक है। ये सारे स्पेस के ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। इनमें से वो कौन सा स्पेस का ऑब्जेक्ट है जिसको हम क्या बोलते हैं, शूटिंग स्टार बोलते हैं, ठीक है। चमकते और गिरते हुए तारे होते हैं, टूटते हुए तारे, ठीक है, ये वही है, ठीक है। तो किनको बोलते हैं हम टूटते हुए तारे? तो ऑप्शन ए है आपका कॉमेट्स, ऑप्शन बी है प्लेनेटॉइड्स, ऑप्शन सी है मीटियोर और मीटेरॉइड्स, और डी है नेबुला। तो फटाफट आंसर गेस कर लीजिए, मैं आंसर बताने वाला हूं। तो शूटिंग स्टार बोला जाता है भाई ऑप्शन सी मीटियोर और मीटेरॉइड्स को, ठीक है। ये जब अर्थ की सरफेस में आते हैं तो इनमें फ्रिक्शन होती है जिससे ये बर्न हो जाते हैं और ये आपको जलते हुए नजर आते हैं, तो आपको लगता है कि तारा टूट गया। चलिए इसके बारे में आगे डिस्कशन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when was the earth formed. Earth कब बनी है भाई, ठीक है। आप फटाफट ये इसके जो ऑप्शन है बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा, थोड़े कंफ्यूजिंग है। ऑप्शन ए है 4 million years ago, option B है 4 billion years ago, option C है 4.5 बिलियन ईयर्स अगो और ऑप्शन डी है 4.5 मिलियन ईयर्स अगो। तो फटाफट अपना आंसर गेस कर लीजिए, मैं आंसर बताने वाला हूं। तो आपकी अर्थ जो है वो फॉर्म्ड हुई है लगभग option C 4.5 billion years ago जो है आपकी अर्थ जो है वो फॉर्म हुई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, which of the planet is also known as fossil planet. इनमें से कौन से प्लैनेट को, ठीक है, प्लैनेट नहीं है, इनमें से कौन किसको जो है फॉसिल प्लैनेट भी बोला जाता है। दूसरा नाम जो है वो इसमें इसको फॉसिल प्लैनेट भी बोला जाता है। ऑप्शन ए है आपका मून, ऑप्शन बी है Jupiter, option C Venus, option D Mercury, ठीक है। तो इन चारों में से बताइए किसको फॉसिल प्लैनेट बोला जाता है। आंसर मार्क कर लीजिए, मैं बोलने वाला हूं आंसर। तो फॉसिल प्लैनेट बोला जाता है ऑप्शन ए मून को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं, how much time does moonlight takes to reach the earth. पहले मैंने सनलाइट पूछी है, अब मैं मूनलाइट पूछ रहा हूं। ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो मूनलाइट को कितना समय लगता है अर्थ पर पहुँचने में? तो ऑप्शन ए है 2.5 seconds, option B 1.5 seconds, option C 1.3 seconds and option D 2.3 seconds. तो बताइए कितना समय लगता है? फटाफट आंसर मार्क कर लीजिए, मैं आंसर बता रहा हूं। ऑप्शन सी 1.3 सेकंड्स लगते हैं मूनलाइट को अर्थ पर पहुंचने में। नेक्स्ट देखते हैं, which is the second largest planet in the solar system. Largest आपको पता है जुपिटर है, तो बताइए दूसरा बड़ा प्लैनेट कौन सा है हमारे सोलर सिस्टम में? ऑप्शन ए है यूरेनस, ऑप्शन बी है सैटर्न, ऑप्शन सी है वीनस, ऑप्शन डी है नेपच्यून। तो फटाफट आंसर मार्क कर लीजिए, मैं बोलने वाला हूं आंसर। तो दूसरा सबसे बड़ा planet, the second largest planet है सोलर सिस्टम में आपका सैटर्न, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, जो कि लास्ट क्वेश्चन है, which planet is also known as Earth's twin. ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है कि अर्थ का ट्विन जो है वो कौन सा प्लैनेट है। ये पीछे कहीं मैंने बता भी दिया है, फिर भी आंसर मार्क कर लीजिए। ऑप्शन ए है मार्स, ऑप्शन बी है जुपिटर, ऑप्शन सी है वीनस और ऑप्शन डी है सैटर्न। तो अपना आंसर जो है गैस कर लीजिए, मैं आंसर बताने वाला हूं, आपको पता होगा इसका आंसर है ऑप्शन बी जुपिटर। तो इस तरह से हमने 20 एमसीक्यू जो है वो डिस्कस कर लिए। अपना स्कोर आप काउंट कीजिए और मुझे कमेंट कीजिए, लेकिन उससे पहले बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो डिस्कस होने वाली है उस पर नजर डालते हैं जल्दी जल्दी, ठीक है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको याद करने हैं, ठीक है, ये बड़े ही इंपॉर्टेंट है, इसको मैं रीड करूंगा और अगर आप इसको सेव करना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पॉइंट है the study of universe is called cosmology, ठीक है। कॉस्मो शब्द का मतलब क्या होता है? यूनिवर्स, और लॉजी का मतलब होता है स्टडी। तो स्टडी ऑफ यूनिवर्स को हम क्या बोलेंगे? कॉस्मोलॉजी बोलेंगे। Galaxy is a vast system of billion of stars, ठीक है। गैलेक्सी क्या होती है? ठीक है, गैलेक्सी आपने शब्द सुना भी, मैंने मिल्की वे बताया आपको, ठीक है ना। तो गैलेक्सी होता क्या है? बिलियन ऑफ स्टार्स का क्या होता है? एक ग्रुप होता है, एक सिस्टम होता है, बहुत ज्यादा स्टार्स का ग्रुप को क्या हम क्या बोलते हैं? गैलेक्सी बोलते हैं। मिल्की वे पता है आपको हमारी गैलेक्सी है, और ये कब फॉर्म्ड हुई है? लगभग 5 बिलियन साल पहले बिग बैंग के बाद ये क्या हुई थी? फॉर्म हुई थी, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी जो है वो सबसे वाइडली एक्सेप्टेड थ्योरी है यूनिवर्स को बनने को बनने को लेकर, ठीक है। अगर इसके बारे में आप कुछ जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं इसकी एक अलग क्लास भी बना दूंगा आपके लिए। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, सोलर सिस्टम में क्या क्या चीज़ें होती हैं। आपको पता है सन होता है, 8 प्लैनेट्स होते हैं, सैटेलाइट्स होती हैं, एस्टेरॉइड्स होते हैं, कॉमेट्स होते हैं और मीटियोर होते हैं। Sun is the nearest star to the earth, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो सबसे करीबी सितारा जो पृथ्वी के पास है वो कौन सा है? Sun. Sun is composed of 71% hydrogen, 26.5% helium and 2.5% of other elements. मैंने अभी आपको पीछे क्वेश्चन भी पूछा कि दो मेन कौन सी गैसेस थी, हाइड्रोजन और हीलियम सन के अंदर। तो उसमें 71% क्या है आपकी हाइड्रोजन और 26.5% क्या है हीलियम, और कुछ चीज़ें जो हैं वो बाकी हैं 2.5% अदर एलिमेंट्स हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
There are eight planets in the solar system, आपको पता है, और मैंने ये सीक्वेंस लिखी है डिस्टेंस के बेसिस पे, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून। मैं आपको एक कोड लाइन दूंगा, अ, कमेंट बॉक्स में, आप इस, उस कोड लाइन से सारे के सारे प्लैनेट्स जो हैं बिल्कुल रो में याद कर सकते हैं, ठीक है। वैसे मैं लाइन बोल देता हूँ, my very educated mother just show us nails. पहले नाइन प्लैनेट्स बोला जाता था, लेकिन प्लूटो अब आउटर प्लैनेट है तो उसके लिए नहीं बोलेंगे हम। चलिए, Pluto is now a dwarf planet. Pluto क्या है अब? एक ड्वार्फ प्लैनेट है। ड्वार्फ मतलब वो बहुत दूर हो चुका है सोलर सिस्टम से और अब हम उसको आउटर प्लैनेट भी बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है, the eight planets are sub divided into two groups, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैंने एट प्लैनेट्स को दो ग्रुप्स में बांटा है। पहले ग्रुप को बोलते हैं टेरिस्ट्रियल प्लैनेट्स या रॉकी प्लैनेट्स या इनर प्लैनेट्स। तो ये जो टेरिस्ट्रियल, रॉकी या इनर प्लैनेट्स हैं, कौन से हैं? मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स, ठीक है। ये चार प्लैनेट्स क्या हैं? टेरिस्ट्रियल प्लैनेट्स हैं, इसको याद रखिएगा। जो दूसरी कैटेगरी है उनको बोलते हैं जोवियन प्लैनेट्स या गैसियस प्लैनेट या आउटर प्लैनेट्स। वो कौन से प्लैनेट्स हैं? जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून। ये दो कैटेगरीज आपको याद रखनी है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं एस्टेरॉइड्स के बारे में। एस्टेरॉइड्स कुछ नहीं होते हैं, आपको पता होगा, अ, अगर आपने टीवी वगैरह में देखा होगा तो वो स्टोन लाइक ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो सन के अराउंड घूमते रहते हैं और ये यूजली ऑर्बिट्स ऑफ मार्स और जुपिटर में पाए जाते हैं, ठीक है। किसके ऑर्बिट्स में पाए जाते हैं? मार्स और जुपिटर के बारे में। इनको माइनर प्लैनेट्स भी बोला जाता है। नेक्स्ट है meteors and meteorites are also known as shooting stars, ठीक है, तो मैंने बता दिया आपको। Comets are the visitors of the, हाँ, अब कॉमेट्स भी एक टर्म है, ये सोलर सिस्टम के विजिटर्स होते हैं, ये रोज नहीं आते हैं, कभी कभार आते हैं, कभी कोई 86 इयर्स के बाद होता है, कोई 76 इयर्स के बाद होता है, ठीक है। तो ये कॉमेट्स एक्चुअली होते क्या हैं, ये गैसियस और मेटेलिक मटेरियल के बने होते हैं और ये टेल्ड स्टार होते हैं, ठीक है, पूंछ वाले सितारे कभी कभी निकलते हैं ना, ठीक है। तो कॉन्स्टलेशंस आगे है, कॉन्स्टलेशंस ग्रुप ऑफ स्टार्स होता है, आपको पता ही है, और आज तक हमने 88 कॉन्स्टलेशंस के बारे में रिकॉग्नाइज कर ली गई हैं, 88। इसमें उर्सा मेजर जिसको सप्तऋषि कहते हैं, ये तो आप सबको ही पता होगा, रात को आसमान में ग्रुप ऑफ स्टार्स 4 और 3 का जो ग्रुप है, 7, अ, ग्रुप ऑफ स्टार्स है, ये उर्सा मेजर, ऐसे उर्सा माइनर है। जितनी भी आपकी राशियां हैं, ठीक है, जितने भी, अ, हो-, <clears throat> आपके ये साइंस हैं, ठीक है, समझ आया, अ, ज़ोडिक साइंस हैं, ये सारे के सारे भी किसके हैं, कॉन्स्टलेशंस के हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, अब कुछ मैं फैक्ट्स बताने वाला हूँ आपको, ठीक है, ये फटाफट हम रीड करेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Andromeda is our nearest galaxy, ठीक है, हमारी नियरेस्ट गैलेक्सी का क्या नाम है, Andromeda. Dwarf galaxy is the latest known galaxy, ठीक है, तो लेटेस्ट नाउन गैलेक्सी कौन सी है, ड्वार्फ गैलेक्सी। आपको पता है planets revolve round the sun in an elliptical orbit, ठीक है, इस तरह से।
इस तरह से जो इलिप्टिकल ऑर्बिट होता है उसके आ, मतलब उस पाथ में वो प्लैनेट्स जो हैं वो सन के अराउंड घूमते हैं। क्लोजेस्ट प्लैनेट आपको पता है कौन सा है, मरकरी है। वीनस को कौन कौन से नाम से जाना जाता है? Morning star, evening star, earth twin, veiled planet. Veiled planet इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसके आगे पीछे क्लाउड कवर है, और ये हॉटेस्ट प्लैनेट है क्योंकि इसके ऊपर लार्ज अमाउंट गैसेज हैं और उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा अमाउंट में है और कार्बन डाइऑक्साइड हीट को ट्रैप करती है, इसकी वजह से वीनस जो है वो आपका हॉटेस्ट प्लैनेट है। अर्थ को बोलते हैं ब्लू प्लैनेट या वाटरी प्लैनेट, ये आपको पता ही होगा, और मार्स को बोलते हैं रेड प्लैनेट, ये भी आपको पता होगा। जुपिटर आपको पता है लार्जेस्ट प्लैनेट है, लेकिन इसके साथ ये चीज़ शायद ना पता हो, गैनीमेडा, गैनीमेडा जो है वो सैटेलाइट ऑफ जुपिटर है और ये लार्जेस्ट सैटेलाइट है सोलर सिस्टम की, ठीक है। तो जो आपकी गैनीमेडा है ये किसकी सैटेलाइट है? जुपिटर की, लेकिन ये पूरे सोलर सिस्टम की भी सबसे बड़ी सैटेलाइट है। नेक्स्ट यूरेनस, यूरेनस जो है वो ग्रीन कलर का होता है क्योंकि उसमें कौन सी गैस होती है? मीथेन गैस होती है जो उसके एटमॉस्फेयर में होती है। तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि यूरेनस जो है वो ग्रीन कलर का क्यों होता है? क्योंकि मीथेन गैस की वजह से, ठीक है। नेक्स्ट है नेपच्यून, नेपच्यून को हम यूरेनस का ट्विन बोल सकते हैं, ये बिल्कुल यूरेनस की तरह होता है। अब जो नेक्स्ट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लूटो जो था ये प्लेनेट के स्टेटस से कब बाहर हो गया, कब इसको प्लेनेट के स्टेटस से निकाल दिया गया? 24 अगस्त 2006 को, ठीक है। 2006 में 24 अगस्त 2006 को जो प्लूटो है उसको प्लेनेटरी स्टेटस से हटा दिया गया क्योंकि वो हमारे सिस्टम से काफ़ी दूर हो गया, उसको अब आउटर प्लेनेट बोलते हैं। नेक्स्ट जो चीज़ लिखी गई है भाई वो है प्रॉक्सिमा सेंचुरी, ठीक है, is the closest star to the earth after sun, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी जो है वो सन के बाद सबसे करीब करीबी तारा है अर्थ, पृथ्वी के लिए, ठीक है। पृथ्वी के पास जो है दूसरा करीबी तारा है प्रॉक्सिमा सेंचुरी, पहला क्या है? सन। कुछ स्टार्स के मैंने नाम लिखे हैं, अगर आपको पढ़ने हैं तो पोल स्टार पता ही होगा आपको, सीरियस, वेगा, स्पाइका, रेगुलस, ये कुछ इंपॉर्टेंट स्टार्स के मैंने नाम लिखे हैं। होप मैंने ऑलमोस्ट सारी चीज़ें आपकी कवर की हैं यूनिवर्स की। अगर कोई चीज़ रह गई है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा, और जी हाँ शेयर ज़रूर करना है। Thank you for watching me, ठीक है, and spending your valuable time with me, and I hope आपको समझ आ रही है। और अगर आपको कोई टॉपिक या कोई चीज़ आपको समझ नहीं आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए, और हाँ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिए, इसकी ज़रूरत है हमें और इसी के कारण तो हम इनिशिएटिव्स लेंगे आपके लिए। सो।